हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से एक और नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग व्हाट्सएप से डिलीट हुए चैट को कैसे रिकवर कर सकते हो, इसके बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। और दोस्तों यदि आप भी व्हाट्सएप से डिलीट चैट को वापस लाना चाहते हो, रिकवर करना चाहते हो, तो फिर आप इस वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को शुरू से लेकर वीडियो को लास्ट तक देखेगा। और वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया सो गाइस वीडियो को लाइक करें, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि आप लोग व्हाट्सएप से डिलीट चैट को कैसे रिकवर कर सकते हो। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में व्हाट्सअप एप्लीकेशन को ओपन करना है और व्हाट्सअप एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ओके, और दोस्तों अब आपको इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है और अच्छे से समझना है, ठीक है ना। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, व्हाट्सएप पे डिलीट हुए चैट को रिकवर करने के लिए आपको व्हाट्सएप में सबसे पहले एक छोटी सी सेटिंग करना है, तभी दोस्तों आप डिलीट हुए चैट को रिकवर कर सकते हो, चैट बैकअप ले सकते हो। तो आपको सेटिंग कैसे करना है, तो दोस्तों आपको इसमें एक ऑप्शन मिलेगा ऊपर कॉर्नर में थ्री डॉट का, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद इसमें आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, आप यहाँ पर देख सकते हो। तो दोस्तों इसमें आपको लास्ट में एक ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग्स का, ठीक है। तो आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। ओके, और दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा चैट्स, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। और दोस्तों अब आपको स्क्रॉल डाउन करना है और इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा चैट बैकअप, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। और दोस्तों अब आपको स्क्रॉल डाउन करना है और इसमें दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा गूगल अकाउंट, ठीक है। तो इस पर क्लिक करके आपको इसमें अपना गूगल अकाउंट ऐड कर लेना है, जिसमें आपको चैट बैकअप लेना है, ठीक है। फिर दोस्तों आपको इसमें दूसरा ऑप्शन मिलेगा बैकअप टू गूगल ड्राइव, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और इसमें आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। जैसे आपको इसमें सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा नेवर। तो दोस्तों अगर आपका नेवर सेलेक्ट है या फिर आपका मंथली सेलेक्ट है या फिर दोस्तों आपका वीकली सेलेक्ट है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको डेली वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, आपको इससे सेलेक्ट करना है।
फिर दोस्तों आपको अपना ईमेल आईडी ऐड करना है जिसमें आपको चैट बैकअप लेना है। और दोस्तों डेली आप सेलेक्ट करोगे तभी दोस्तों आप डेली का चैट बैकअप ले पाएंगे, डेली के डिलीट हुए मैसेज को आप डेली रिकवर कर पाएंगे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट सेटिंग है, तो ये आपको सभी सेटिंग यहाँ पर कर लेना है, तभी दोस्तों आप डिलीट हुए चैट को रिकवर कर पाएंगे, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों अब मैं यहाँ से बैक जाता हूँ, ठीक है। आपको भी यहाँ पर बैक आना है। और दोस्तों अब मैं आपको आपके सामने यहाँ से एक मैसेज आपको डिलीट करके दिखाऊंगा, फिर मैं आपको उससे रिकवर करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं इस चैट को यहाँ पर ओपन करता हूँ और मेरे पास दोस्तों ये मैसेज है, कैसे हो डियर। इस वाले मैसेज को मैं आपको आपके सामने यहाँ पर डिलीट करता हूँ, ठीक है। आप यहाँ पर दोस्तों वेट कीजिए, ये देखिए मैंने इस पर क्लिक किया। अब दोस्तों मैं इसे यहाँ से डिलीट करता हूँ, ठीक है। डिलीट फॉर मी वाले ऑप्शन पे दोस्तों मैंने क्लिक किया और दोस्तों ये डिलीट हो चुका है, ठीक है। और अब दोस्तों मैं बैक आ चुका हूँ। और अब चलिए दोस्तों आपको क्या करना है, मैसेज डिलीट करने के बाद आपको थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड आपको चैट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड दोस्तों आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा और इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा चैट बैकअप। आपको इस वाले ऑप्शन पे सिंपली क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा और इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप। आप देख सकते हो बैकअप का एक ऑप्शन है, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों बैकिंग अप मैसेज, तो यहाँ पर दोस्तों आपने जो भी डिलीट किए हैं मैसेज वो सभी यहाँ पर बैकअप हो जाएंगे, रिकवर हो जाएंगे। तो देखिए दोस्तों इसमें एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों गूगल ड्राइव बैकअप, तो गूगल ड्राइव में सभी जो मैसेज है, डिलीट हुए मैसेज है, सभी यहाँ पर ऐड हो जाएंगे, सभी बैकअप हो जाएंगे, रिकवर हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों वेट करते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुली हो चुका है, मेरे मैसेज का बैकअप हो गया है। अब चलिए दोस्तों मैं यहाँ से बैक जाता हूँ, ठीक है। दोस्तों मैं यहाँ पर बैक आ चुका हूँ और देखिए दोस्तों ये चैट थी वो आप देख सकते हो। चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ और देखिए दोस्तों यहाँ पर ये मैसेज वापस आ गया है। आप देख सकते हो कैसे हो डियर, मैंने इस मैसेज को आपके आपके सामने डिलीट किया था और दोस्तों ये मैंने आपको आपके सामने यहाँ पर रिकवर करके भी दिखा दिया है। तो इसी तरह से दोस्तों आप लोग चैट बैकअप कर सकते हो, डिलीट हुए मैसेज को फिर से वापस ला सकते हैं। तो दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, comment करना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.